भौमिक और प्रज्ञा की शादी को बस कुछ ही दिन रह गए थे। प्रज्ञा ने कहीं सुना था कि ससुराल वालों के दिल का रास्ता उनके पेट से होकर गुजरता है, इसलिए उसने कुकिंग क्लासेस लेने का फैसला किया। अरे प्रज्ञा बहू, सुना है तुमने कुकिंग क्लासेस जाना शुरू कर दिया है? जी माँ जी, सोचा आप लोगों को अच्छा अच्छा खाना बनाकर खिलाऊँगी। <laughs> अरे वाह, मेरी बहू तो बहुत होशियार है। चल, अब जब तू आ जाएगी ना तो हम सबको अपने हाथ का अच्छा अच्छा खाना खिलाना। बस अब जल्दी से दुल्हन बनकर घर आ जा बहू, हम सब तेरा बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। जी माँ जी, बस कुछ दिन और। कुछ दिनों बाद हर बहू की तरह प्रज्ञा भी कई तरह के सपने संजोए अपने ससुराल आती है। साथ ही वो अपने साथ अपनी पहली रसोई का मेन्यू भी बनाकर लाई थी, जिसमें लिखा हुआ था कि उसे क्या क्या बनाना है।
अरे प्रज्ञा, ये क्या है?
मैं पहली रसोई में क्या क्या बनाऊँगी उसका मेन्यू है।
अच्छा मैं भी तो सुनूं जरा, मेरी बीवी क्या बना रही है खास?
शाही पनीर, मलाई कोफ्ते, मिक्स वेज, बूंदी रायता और पूरी।
वाह वाह, फिर तो मज़ा ही आ जाएगा। मेरे मुँह में तो अभी से पानी आ गया।
<laughs> बस थोड़ा सा इंतज़ार, मैं अभी रसोई में जाकर झट से सब कुछ बना दूँगी। प्रज्ञा जैसे ही रसोई में पहुँची तो रसोई में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ थी ही नहीं। माँ जी माँ जी, फ्रिज में तो टमाटर है ही नहीं। बहू, तुझे पता भी है टमाटर दो सौ रुपए किलो चल रहे हैं, इसलिए मैं तो लाती ही नहीं। रुक, मैं अभी पड़ोसन से मांग कर लाती हूँ, आधा टमाटर तो वो दे ही देगी। आधा टमाटर? लेकिन मैं जो बनाने जा रही हूँ उसमें तो कम से कम आठ दस टमाटर लगेंगे। आठ दस बहू, तू रहने दे, तू बिना टमाटर के ही सब्ज़ी बना ले। लेकिन माँ जी, शाही पनीर, मलाई कोफ्ता, इन सब में तो टमाटर डलेगा तभी स्वाद आएगा। अरे तू चिंता ना कर, प्याज ज़्यादा डालकर ही तू सब्ज़ी बना देना, हम सब खुशी खुशी खा लेंगे। बेचारी बहू का बड़ा मन था सबको अच्छा अच्छा खाना खिलाने का, लेकिन बिना टमाटर के तो उसके अरमान धरे के धरे ही रह गए। वो बिना टमाटर के ही सारी सब्ज़ियाँ बनाने लगी और दो घंटे बाद वो सबके लिए टेबल पर खाना परोसती है।
प्रज्ञा, जब तुम खाने का नाम ले रही थी ना तो मेरे मुँह में तो पानी ही आ गया था, लेकिन अब ये खाना इतना मज़ेदार नहीं लग रहा। सही कहा बेटा, मैंने भी सोचा था कि आज कुछ अच्छा खाएँगे, लेकिन चलो कोई बात नहीं।
वो पापा जी रसोई में आधी चीज़ें थी नहीं और टमाटर वो तो थे ही नहीं। ऐसी बात नहीं है बहू, बिना टमाटर के भी अच्छी सब्ज़ी बन जाती है। अच्छा चल, अब कोई बात नहीं, तू कल अच्छी सब्ज़ी बना लेना। हम्म? बेचारी प्रज्ञा ने जैसा सोचा था वैसा कुछ भी नहीं हो पाया था, इसलिए अगले दिन जब उसके ससुर सब्ज़ी लेने जा रहे थे तो प्रज्ञा ने उनसे कहा, पापा जी थोड़ा टमाटर भी लेते आइएगा।
अच्छा ठीक है बहू, मैं ले आऊँगा, है।
ससुर के जाते ही प्रज्ञा ने मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने की तैयारी शुरू कर दी। अब आज तो मैं अपनी बनाई हुई सब्ज़ी से सबका दिल जीत ही लूँगी। कुछ देर बाद जब उसके ससुर जी बाज़ार से आए, पापा जी आप जल्दी से टमाटर दे दीजिए, मैं सब्ज़ी बना लेती हूँ।
बहू, टमाटर तो बहुत महँगे हैं, इसलिए मैं ला ही नहीं पाया।
मैं तो पहले ही कह रही थी कि टमाटर महँगे हैं, लेकिन अब बिना टमाटर के मैं भला सब्ज़ी बनाऊँ कैसे?
अरे बेटा, प्याज और अदरक लहसुन डालकर बना ले, हम सब खा लेंगे। लेकिन माँ जी, ऐसी सब्ज़ी किसी को भी अच्छी नहीं लगेगी।
अब तुम लोग देख लो कैसे बनानी है, हम तो सब खा ही लेते हैं।
प्रज्ञा ने मटर पनीर की सब्ज़ी तो बना दी, लेकिन वो अच्छे से जानती थी कि वो किसी को भी पसंद नहीं आएगी। और आखिर हुआ भी वही।
इस मटर पनीर में तो बिल्कुल भी स्वाद नहीं है। वही तो बेटा।
वो तो मैंने कहा ही था कि टमाटर के बिना सब्ज़ी अच्छी बनेगी ही नहीं। बहू, अब तुम कल कोई ऐसी सब्ज़ी बनाना कि उसमें स्वाद भी हो और टमाटर भी ना डले। इन सबको टमाटर भी नहीं लाना और सब्ज़ी भी स्वादिष्ट चाहिए। बिना टमाटर की सब्ज़ी में बिल्कुल भी स्वाद नहीं आता, जिस वजह से हर कोई बेचारी प्रज्ञा के खाने में नुक्से निकालता। लेकिन अगले दिन प्रज्ञा फिर शाही पनीर बनाती है, जिसे खाकर सब अपनी उंगलियाँ ही चाटते रहते हैं।
सच में बेटा, वाह बहू वाह, आज तो तुमने कमाल ही कर दिया भाई।
सच में बहू, आज तो सब्ज़ी खाने में मज़ा ही आ गया। आखिर ऐसा कौन सा जादू डाला है तुमने इसमें? कुछ नहीं सासू माँ, बस दो सौ रुपए किलो के टमाटर डाले हैं। अब टमाटर की वजह से सबको खाना इतना पसंद आया है तो अब से मैं कल से ऐसा खाना ही बनाऊँगी। हे राम, दो सौ रुपए के टमाटर। बहू, तू वैसे बिना टमाटर के भी बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनाती है। क्यों जी?
हाँ बहू, और वैसे भी ये खाना थोड़ा भारी हो जाता है। तू अगर हमारे लिए हल्का ही बनाएगी तो हम तो वो भी खा लेंगे।
ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। अब प्रज्ञा जब भी बिना टमाटर की सब्ज़ी बनाती तो सब खुशी खुशी खा लेते, क्योंकि अब सबको समझ आ गया था कि कमी उसकी सब्ज़ी में नहीं, बल्कि बिना टमाटर की सब्ज़ी में है। और अगर खाने में स्वाद चाहिए तो महँगे टमाटर भी लाने ही पड़ेंगे। गोमती नाम की एक बूढ़ी औरत अपने छोटे बेटे सुदर्शन और बहू ममता के साथ रहती थी। गोमती का बड़ा बेटा और बहू एक सड़क हादसे में इस दुनिया से चले गए। उस समय पोती खुशी गोमती के पास घर पर थी। अब इस दुनिया में गोमती की पोती खुशी का अपनी दादी के सिवा कोई नहीं था, क्योंकि खुशी के चाचा चाची स्वभाव के बहुत खराब थे। चाची, दादी की तबीयत बहुत खराब है, आप दादी से काम मत करवाओ, दादी को बुखार है। चल हट, बड़ी आई दादी की सगी। ओ बुढ़िया, अभी तक तेरे से बर्तन नहीं धुले हम्म? कपड़े कब धोएगी फिर? बस धुल गए बहू, शरीर बहुत दुख रहा था, तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। रोज रोज का बीमारी का बहाना यहाँ नहीं चलेगा। तुझे और तेरी पोती को घर में रहने की जगह दी है। शाम को मेरी माँ और बहन मुझसे मिलने आ रहे हैं। इसके बाद रसोई में जाकर उनका खाना बनाना, समझी? और साथ में अपनी पोती को भी लगा। सारा दिन इधर उधर घूमती रहती है।
दादी लाओ, मैं आपकी मदद करूँ। आपकी तबीयत ठीक नहीं है। दादी चाची बहुत बुरी है। चाची आपको कितना तंग करती है। आपसे कितना काम करवाती है। मेरी बच्ची, तू इतने छोटे छोटे हाथों से कैसे काम करेगी? रहने दे बिटिया, मैं कर लूँगी। गोमती और खुशी की आँखों में आँसू आ जाते हैं। खुशी जानती थी कि उसकी दादी की तबीयत बहुत खराब है, पर वो छोटी बच्ची क्या कर सकती थी? शाम के समय ममता की माँ और बहन रहने आ जाती है। ममता के बच्चों के लिए वो खिलौने और खाने पीने की चीज़ें लाई थी। खुशी बच्चों को खिलौनों के साथ खेलता देख लेती है और वो उनके पास जाती है। तभी ममता की बेटी महिमा के हाथ से गुड़िया टूट जाती है और वो खुशी पर दोष लगाने लगती है। नानी, देखो ना, मौसी देखो ना खुशी ने मेरी गुड़िया तोड़ दी। ममता, ये लड़की तो बड़ी शैतान है। खुद तो माँ बाप पर लोग सिधार गए और छाती पर मूंग दलने के लिए इसे यहाँ छोड़ दिया। बताओ जरा इतनी महँगी गुड़िया लाई थी मैं महिमा के लिए और इस लड़की ने पल भर में तोड़ दी। हाँ दीदी, ये तो बहुत गलत बात है। तुम इसे सबक क्यों नहीं सिखाती हो कि आज के बाद ये ऐसा कुछ ना करे? हम्म देखती जाओ, मैं इसे अभी सीधा करती हूँ। बिट्टू, जरा सामने से डंडा तो लाना। ममता डंडे से खुशी की पिटाई करने लगती है। खुशी बचाओ बचाओ चिल्लाने लगती है। ममता बहू, रहने दे, बेचारी मासूम बच्ची है, इसे मत मार। ममता ममता, मैं तेरे आगे भीख मांगती हूँ, इसे छोड़ दे। सुदर्शन बेटा अच्छा हुआ तू आ गया। ममता को बोल, खुशी को ना पीटे। इस बेचारी का इस दुनिया में कोई नहीं। उसके साथ ऐसा सलूक मत करो।
माँ, तुम बीच में मत आया करो। बच्चों को सबक सिखाना ज़रूरी होता है। ममता उसे किसी वजह से ही पीट रही है और मैं अभी अभी थका हुआ आया हूँ, मुझे इन सब बातों में मत घसीटो।
मुझे तो अपने ऊपर शर्म आती है कि मैंने तुझ जैसी औलाद को जन्म दिया। तू अपने भाई की बच्ची के साथ इतना बुरा सलूक होते हुए देखता रहता है। भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं। मत करो पाप। ममता का गुस्सा खुशी को पीटने के बाद ही ठंडा होता है। उस रात खुशी और गोमती बहुत रोए और उधर ममता अपनी माँ और बहन के साथ खूब खिलखिलाकर पूरी रात मज़े करती रही। अगले दिन गोमती की उठने की भी हिम्मत नहीं थी। गोमती की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। गोमती ने सुबह से कुछ नहीं खाया था। वो भूखी प्यासी घर के काम करती रही, पर ममता ने उस पर जरा सा भी तरस नहीं किया। चाची, दादी माँ ने सुबह से कुछ नहीं खाया है, उन्हें कुछ खाने के लिए दे दो। तो मैं क्या करूँ? हम सब घूमने जा रहे हैं, घर में कुछ नहीं है खाने को। रसोई को मैं ताला लगाकर जा रही हूँ। भूखे मरो या कहीं चले जाओ, पर मेरा दिमाग मत खाओ। चलो माँ, चलो बरखा, बच्चों जल्दी जल्दी चलो, तुम्हारे पापा गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं। सब लोग घूमने के लिए चले जाते हैं। ममता रसोई को ताला लगा जाती है। घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं था। गोमती की तबीयत और खराब होती जा रही थी। खुशी गोमती को बिना बताए बाज़ार में कुछ खाने का लेने के लिए निकलती है। वो बाज़ार में सबसे मदद मांगती है।
भैया, मुझे कुछ खाने के लिए दे दो। मेरी दादी ने सुबह से कुछ नहीं खाया है, वो भूखी है।
पैसे हैं तेरे पास? अगर पैसे हैं तो ले जा।
नहीं भैया, मेरे पास पैसे नहीं है।
तो मेरा दिमाग मत खाओ, जाओ यहाँ से जाओ।
अब क्या करूं? दादी के लिए खाना कहाँ से लाऊं? तभी खुशी की नजर एक मंदिर पर पड़ती है जहां एक पंडाल लगा था। वहां एक औरत कुल्हड़ खिचड़ी का प्रसाद बांट रही थी। खुशी उसके पास जाती है। क्या हुआ बिटिया, प्रसाद चाहिए? पर आंटी मेरे पास पैसे नहीं है, आप तो इसके बदले में मेरे से पैसे मांगोगे ना? नहीं बिटिया, भगवान के मंदिर में जो प्रसाद बांटा जाता है उसके पैसे नहीं होते, ये तो मुफ्त में मिलता है। मुझे किसी ने भी बिना पैसों के खाना नहीं दिया। मेरी दादी ने सुबह से कुछ भी नहीं खाया है। आंटी वो सुबह से भूखी हैं, उनकी तबीयत भी बहुत खराब है। चाचा चाची सब घूमने चले गए। खुशी के आंसू देखकर वो औरत जिसका नाम मालिनी था वो भी भावुक हो जाती है। मालिनी एक ऐसी संस्था चलाती थी जिसमें औरतों को रोजगार मिल सके। मालिनी कुल्हड़ खिचड़ी बनाने का कार्य करती थी। पूरे सप्ताह अलग अलग मंदिरों में कुल्हड़ खिचड़ी बनाकर बंटवाना, यही उनकी संस्था का कार्य था। ये काम मालिनी पिछले पांच वर्षों से करती आ रही थी। अब मालिनी का परिवार भी इसमें सहयोग देता था। मालिनी पैसे वाली होने के साथ साथ दयालु स्वभाव की थी। ईश्वर के प्रति अटूट आस्था के कारण मालिनी ने लोगों की सेवा के लिए ये समाज सेवा का कार्य प्रारंभ किया। मालिनी खुशी के साथ उसके घर पहुंचती है। गोमती की हालत बहुत ही नाजुक थी। मालिनी गोमती को हॉस्पिटल में एडमिट करवाती है। गोमती की तबीयत में सुधार आ जाता है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया बिटिया, आपने मेरे लिए जो किया। माता जी, हमारी संस्था का तो काम ही यही है, गरीबों और बेसहारा लोगों की सहायता करना। अब आप परेशान मत होइए, आप भी हमारी संस्था का ही हिस्सा हैं। अब आपको अपने उस नालायक बेटे और बहू के पास रहने की कोई जरूरत नहीं है। हमारी संस्था की तरफ से आपको रहने की जगह और काम दोनों मिलेंगे। हमारी संस्था कुल्हड़ खिचड़ी बनाकर मंदिरों में बांटने का काम करती है, जिसमें आपका भी सहयोग रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया मालिनी जी, आप तो हम दादी पोती के लिए ईश्वर का कोई रूप बनकर आए हो। सचमुच कभी कभी पराये भी अपनों से बढ़कर हो जाते हैं। गोमती अपने बेटा बहू का घर छोड़ देती है। अब वो मालिनी के साथ समाज सेवा का काम करती थी। कुल्हड़ खिचड़ी बनाने में गोमती अपना पूरा सहयोग देती थी। गोमती देखती है बहुत सी बेसहारा महिलाएं इस कार्य में मालिनी को सहयोग देती हैं। मालिनी एक अच्छे स्कूल में खुशी का एडमिशन भी करवा देती है। गोमती को इस बात की तसल्ली थी कि उसने खुशी के बर्बाद होते हुए जीवन को बचा लिया था और ये सब भगवान की कृपा से ही संभव हुआ था।